दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur रेल मंडल के अंतर्गत स्थित गोंदिया रेलवे स्टेशन से गुड्स शेड को स्थानांतरण कर ड्रॉप एंड गो तर्ज पर अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस प्लेटफॉर्म क्रमांक 8 का निर्माण किया जाएगा। इस दिशा में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। जल्द ही अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस semi high speed Vande Bharat train भी गोंदिया से होगी शुरू। मुंबई हावड़ा के बीच गोंदिया एक महत्वपूर्ण स्टेशन है। जबलपुर गोंदिया ब्रॉडगेज ट्रेनों का परिचालन शुरू हो चुका है। भविष्य में ट्रेनों की संख्या गोंदिया जंक्शन स्टेशन से निश्चित रूप से बढ़ेगी। इस वजह से अतिरिक्त प्लेटफॉर्म एवं अन्य सुविधाओं की आवश्यकता होगी। इसी को ख्याल में रखते हुए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur रेल मंडल परामर्शदात्री सलाहकार समिति सदस्य इंजीनियर जसपाल सिंह चावला ने भारत सरकार रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, सांसद सुनील मेढ़े, सांसद अशोक नेते, पूर्व विधायक Gopal Das Agarwal, chairman railway board Delhi, दक्षिण पश्चिम मध्य रेलवे महाप्रबंधक nagpur मंडल रेल प्रबंधक, वरिष्ठ वाणिज्य प्रबंधक को नॉर्थ दिशा में स्थित गुड्स शेड को स्थानांतरण कर अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस ड्रॉप एंड गो तर्ज पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 8 का निर्माण करने का सुझाव कई बार भेजा था। साथ ही कुछ नई ट्रेनों का परिचालन गोंदिया से शुरू करने एवं कुछ ट्रेनों का विस्तार गोंदिया तक करने समेत अन्य कई महत्वपूर्ण सुझाव भी रखे हैं। गोंदिया में 55 करोड़ रुपए की लागत से नए कोचिंग डिपो का निर्माण किया जाएगा, जिसमें ट्रेन की सफाई एवं अन्य मरम्मत कार्य किए जाएंगे। कोचिंग डिपो निर्माण के लिए बजट को स्वीकृति मिल गई है। रेलवे विभाग के अधिकारियों ने सर्वे कर डिपो के लिए जगह भी चुन ली है। कोचिंग डिपो गोंदिया में वॉशिंग पिट लाइन की संख्या 2 है। इसमें कोचों की साफ सफाई, मेंटेनेंस और परीक्षण सुविधा उपलब्ध है। पिट लाइन में कोचों को ऑटोमेटिक मशीन से धुलाई के लिए स्वचालित कोच वॉशिंग प्लांट की व्यवस्था की गई है। स्वचालित कोच वॉशिंग प्लांट अगले कुछ महीने में लगने की संभावना है। गोंदिया रेलवे स्टेशन को अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए चावला ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव, सांसद सुनील मेढ़े, सांसद अशोक नेते, पूर्व विधायक Gopal Das Agarwal, chairman railway board Delhi, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे महाप्रबंधक nagpur मंडल रेल प्रबंधक, वरिष्ठ वाणिज्य प्रबंधक का हृदय से आभार व्यक्त किया है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के बिलासपुर जोन को वंदे भारत ट्रेन के 2 रैक मिलेंगे, जिसमें से एक रैक nagpur रेल मंडल के अंतर्गत स्थित गोंदिया को मिलेगी और इसे स्वीकृति दी जा चुकी है। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।